इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया तीन मैचों की ओडीआई श्रृंखला में भारतीय टीम ने पहला ओडीआई मुकाबला जीत लिया है और इस श्रृंखला में एक शून्य से बढ़त बना ली है। पहले मुकाबले की शुरुआत से पहले सभी को लग रहा था कि ऑस्ट्रेलियाई टीम अपर हैंड रखती है टीम इंडिया पर, मगर पहले मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया जैसी एक मजबूत टीम को हराकर भारतीय टीम ने सभी आलोचकों के मुंह बंद कर दिए हैं। आज के इस मुकाबले में इंदौर के खूबसूरत मैदान में ये दो टीम्स भिड़ने वाली हैं। क्या ऑस्ट्रेलियाई टीम ये मुकाबला जीतकर वापसी कर पाएगी और श्रृंखला को एक एक पर ला पाएगी, या भारतीय टीम दो शून्य की अजय बढ़त बना लेगी ऑस्ट्रेलियाई टीम के ऊपर? चलिए आज के इस मुकाबले की बात कर लेते हैं। पिछले मुकाबले में ऑस्ट्रेलियाई टीम का परफॉर्मेंस बड़ा ही खराब रहा। ऑस्ट्रेलियाई टीम के लिए डेविड वार्नर, स्टीव स्मिथ और जॉश इंग्लिस ने बल्लेबाजी करते हुए कुछ अच्छे रन जरूर स्कोर किए, मगर ये सभी बल्लेबाज सेट होकर आउट हो गए। अपने विकेट्स थ्रो कर दिए इन बल्लेबाजों ने। ऑस्ट्रेलियाई टीम को एक फ्लरिशिंग एंड की जरूरत थी। मैथ्यू शॉर्ट और मार्कस स्टोइनिस वो फ्लरिशिंग एंड प्रोवाइड नहीं कर पाए ऑस्ट्रेलियन टीम को। भारतीय टीम के गेंदबाजों ने अच्छी गेंदबाजी की और एक छोटे स्कोर पर रोका ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजी को। और फिर जब ऑस्ट्रेलियाई टीम गेंदबाजी करने के लिए आई तब बॉलर्स में वो धार नजर ही नहीं आई। शुरुआत में ऋतुराज गायकवाड़ और शुभमन गिल से बहुत ज्यादा मार पड़ गई ऑस्ट्रेलियाई बॉलर्स को, और फिर मिडिल ओवर्स में एडम जैम्पा ने कुछ विकेट जरूर चटकाए, मगर जैम्पा के अलावा कोई और गेंदबाज विकेट टेकिंग एबिलिटी रखता है ऐसा नजर नहीं आया। ऑस्ट्रेलियाई टीम के पास गेंदबाजी ऑप्शंस बहुत सारे हैं, मगर विकेट टेकिंग गेंदबाज कोई भी नहीं है। Marcus Stoinis, Cameron Green, Mitch Marsh और मैथ्यू शॉर्ट सभी गेंदबाजी जरूर कर लेते हैं, मगर वो विकेट टेकिंग एबिलिटी लेकर नहीं आते ये सभी ऑलराउंडर्स। टीम इंडिया के लिए वहीं रविंद्र जडेजा, रविचंद्रन अश्विन, शार्दुल ठाकुर सभी ऑलराउंडर्स जो हैं वो विकेट टेकिंग एबिलिटी रखते हैं। ऑस्ट्रेलियाई टीम को जरा सोचना होगा इस बारे में, क्योंकि ग्लेन मैक्सवेल और मिचेल स्टार्क दूसरे वनडे इंटरनेशनल में भी उपलब्ध नहीं होने वाले हैं। ऑस्ट्रेलियाई टीम बड़ी ही कठिन परिस्थिति में फंस चुकी है। एक तरफ टीम इंडिया के सभी खिलाड़ी कमाल की फॉर्म में नजर आ रहे हैं और दूसरी ओर ऑस्ट्रेलियाई टीम के सभी प्लेयर्स स्ट्रगल कर रहे हैं। भारतीय सबकॉन्टिनेंट में गेंदबाजी करते हुए लाइन और लेंथ डिफरेंट होती है, मगर ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाज वही माइंडसेट के साथ खेल रहे हैं जिस माइंडसेट के साथ वो साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले थे। बहुत ज्यादा शॉर्ट गेंदबाजी हो रही है ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों के द्वारा। भारतीय गेंदबाज आगे गेंद डालकर विकेट्स चटका रहे हैं और वहीं ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाज प्रयास कर रहे हैं कि भारतीय बल्लेबाज कुछ गलती करें और फिर ऑस्ट्रेलियाई टीम बढ़त बनाए मुकाबले में। हम सभी जानते हैं कि टीम इंडिया जिस तरीके की फॉर्म में चल रही है, सभी फॉर्मेट्स में भारतीय टीम नंबर एक पायदान पर है आईसीसी रैंकिंग्स में। ऐसे में भारतीय टीम गलती कम कर रही है और दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ मिली हार से ऑस्ट्रेलियाई टीम कुछ सीखती नजर नहीं आ रही।
भारतीय टीम के खिलाफ भी वही सिमिलर गलतियां कर रही है ऑस्ट्रेलियाई टीम जो साउथ अफ्रीका के खिलाफ की थी। अगर भारतीय टीम की बात करें तो भारतीय टीम की परफॉर्मेंस इस मुकाबले में बड़ी कमाल की रही थी। टीम इंडिया के लिए जो सभी खिलाड़ी फॉर्म में नहीं थे वो सभी फॉर्म में आ गए। सूर्यकुमार यादव की 50 बड़ी ही महत्वपूर्ण रहेगी टीम इंडिया के लिए और सूर्यकुमार यादव के पर्सनल कॉन्फिडेंस के लिए भी। सूर्या जाने जाते हैं विश्व क्रिकेट में सबसे बेहतरीन टी ट्वेंटी बल्लेबाज के रूप में, मगर सूर्यकुमार यादव की ओडीआई परफॉर्मेंसेस बड़ी ही ऑर्डिनरी रही हैं। ऐसे में सूर्यकुमार को बैक कर रहे थे कप्तान रोहित और कोच राहुल द्रविड़। ऐसे में सूर्यकुमार यादव ने इस मुकाबले में 50 लगा दी है। सूर्यकुमार यादव की ये तीसरी ओडीआई 50 है। सूर्यकुमार की ये साल की पहली 50 है वनडे फॉर्मेट में। सूर्या की परफॉर्मेंसेस अच्छी रही हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। उम्मीद रहेगी कि आने वाले वर्ल्ड कप में और इस ऑस्ट्रेलिया सीरीज में टीम इंडिया के लिए कमाल के प्रदर्शन करें सूर्यकुमार यादव ओडीआई फॉर्मेट में। अगर एक खिलाड़ी पिक करना हो जिस पर सभी की निगाहें टिकी होंगी इस मुकाबले में भारतीय टीम की तरफ से, वो होंगे श्रेयस अय्यर। श्रेयस अय्यर इंजरी के बाद वापसी कर रहे थे, फिर उसके बाद बैक स्पैज्म से परेशान रहे। पूरे एशिया कप में श्रेयस अय्यर एक मुकाबले में बल्लेबाजी करने का मौका मिला और वहां पर भी कुछ अच्छी परफॉर्मेंस नहीं रही थी श्रेयस अय्यर की। इस सीरीज के पहले मुकाबले में बल्लेबाजी करते हुए रनआउट हुए थे श्रेयस और बड़े ही डिसअपॉइंटेड नजर आ रहे थे खुद से। श्रेयस अय्यर से उम्मीद रहेगी कि श्रेयस बल्लेबाजी करेंगे और बल्लेबाजी करते समय अच्छे रन्स बनाएंगे, क्योंकि श्रेयस अय्यर अगर फॉर्म में आ जाते हैं तो भारतीय टीम की बेंच स्ट्रेंथ और मजबूत हो जाएगी। सूर्यकुमार यादव, के एल राहुल, ईशान किशन और श्रेयस अय्यर, ये सभी खिलाड़ी अगर अच्छा परफॉर्म करेंगे तो टीम इंडिया के जो मिडिल ऑर्डर की परेशानी है वो दूर होती नजर आएगी हम सभी को। अगर players to watch out for की बात की जाए आज के मुकाबले में तो भारतीय टीम के लिए सभी की निगाहें होंगी शुभमन गिल पर। शुभमन गिल जिस तरीके से खेले हैं टीम इंडिया के लिए बीते कुछ समय में सबसे बेहतरीन बल्लेबाज रहे हैं शुभमन गिल। आईसीसी रैंकिंग्स में नंबर दो पायदान पर हैं। ओडीआई फॉर्मेट में एक केवल बाबर आजम ही उनसे ऊपर हैं। इस सीरीज के अंत तक उम्मीद रहेगी कि शुभमन गिल इसी तरीके से कमाल का प्रदर्शन करते रहेंगे और बाबर आजम को उस नंबर वन की पोजीशन से हटाएंगे और खुद नंबर वन बैट्समैन बनेंगे आईसीसी रैंकिंग्स में। ऑस्ट्रेलियाई टीम के लिए ढेर सारे सवाल हैं और उन सवालों के जवाब ढूंढने में बड़ी ही परेशान नजर आ रही है ऑस्ट्रेलियाई टीम। ऑस्ट्रेलियन टीम के लिए कुछ भी करके पैट कमिंस को कमाल का प्रदर्शन करना होगा बॉल के साथ, और अगर मौका मिलता है तो बल्ले के साथ भी। गेंदबाजी करते हुए पैट कमिंस ने पिछले मुकाबले में भी अच्छी गेंदबाजी की थी। पैट कमिंस जाने जाते हैं एक अच्छे बॉलिंग ऑलराउंडर के रूप में। पैट कमिंस बल्ले के साथ भी अगर कंट्रीब्यूट कर देंगे तो भारतीय टीम के खिलाफ ऑस्ट्रेलियाई टीम एक अपर हैंड लेकर जाएगी।
ऑस्ट्रेलियाई टीम के लिए मुझे लगता है पैट कमिंस आज के मुकाबले में गेंद और बल्ले दोनों के साथ ही कुछ कमाल का प्रदर्शन करके दिखा सकते हैं। अगर विजेता पिक करना हो आज के मैच में तो as a Indian cricket fan मैं उम्मीद करूंगा कि भारतीय टीम में मुकाबला जीते और ऑस्ट्रेलियाई टीम के खिलाफ दो शून्य की एक अजय बढ़त बना ले। भारत की बी टीम ऑस्ट्रेलियाई ए टीम को हरा दे और हम इसी तरीके से नंबर एक पायदान पर रहें वर्ल्ड कप की शुरुआत से पहले। अगर भारतीय टीम ये सीरीज जीत जाती है या फिर ये दूसरा मुकाबला जीत जाती है तो टीम इंडिया नंबर वन पोजीशन पर क्वालिफाई करेगी वर्ल्ड कप में जाते हुए। और पिछले दो बार से यानी 2015 और 2019 का वर्ल्ड कप वही टीम जीती है जो ओडीआई फॉर्मेट में नंबर एक रही हो। अगर कोइंसिडेंस है ये तो भारतीय टीम नंबर वन पर क्वालिफाई करती है तो टीम इंडिया के पास एक कमाल का एडवांटेज रहेगा। और अगर टीम इंडिया नंबर एक पर क्वालिफाई नहीं भी कर पाती तो उम्मीद रहेगी कि भारतीय टीम अच्छा प्रदर्शन करेगी और वर्ल्ड कप जीतने का प्रयास करेगी। अब आपसे मुलाकात होगी बहुत ही जल्द अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।